हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel Target Teacher Job. मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल टारगेट Teacher Job में। दोस्तों, आज हम B.Ed द्वितीय वर्ष प्रथम प्रश्न पत्र शिक्षण के सिद्धांत एवं विधियाँ पढ़ेंगे और इसके अंतर्गत हम देखेंगे आज आपका लेक्चर नंबर 37। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन है, शिक्षण एक शिक्षक की शिक्षण दक्षता को अनुशीलन, इसका मतलब है खोजपूर्ण प्रश्न कौशल से बढ़ता है। यहाँ पर क्या कह रहा है कि शिक्षक की शिक्षण दक्षता यानी कि उसमें जो शिक्षण की निपुणता होती है वो अनुशीलन खोजपूर्ण प्रश्न कौशल से बढ़ता है। यह आपके डीडी यूनिवर्सिटी 2018 2017 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं खोजपूर्ण प्रश्न कौशल। उत्तर है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में प्रश्न पूछने की कला बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखती है। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया, शिक्षण कार्य जो भी शिक्षक के द्वारा किया जाता है उसमें जो प्रश्न पूछे जाते हैं, आप किस तरह के प्रश्न पूछें कि जिससे छात्रों का जो उत्तर वो सही और सटीक हो, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इस कौशल में छात्र को विभिन्न शिक्षण परिस्थितियों के बारे में स्वयं चिंतन करने का अवसर प्रदान किया जाता है। इसमें हम देखेंगे जो छात्र है उसके विभिन्न परिस्थितियों में अलग-अलग परिस्थितियों का अलग-अलग परिस्थितियों में बच्चे से क्वेश्चन पूछा जाता है छात्र से कि और उसमें वो किस तरह से चिंतन के द्वारा अपने क्वेश्चन का आंसर देता है, ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। इस प्रकार की स्थिति में स्वयं किसी विषय के संदर्भ में चिंतन करता है तथा उसके संबंध में उपस्थित होने वाली समस्याओं का निराकरण भी वह भली भांति स्वयं करता है। यहाँ पर हम देखेंगे अगर शिक्षक की बात की जाए तो शिक्षक अपने सब्जेक्ट के विषय में स्वयं चिंतन करता है और उसमें जो भी सम, उससे संबंधित समस्याएँ उत्पन्न होती हैं वो उसका निराकरण भी स्वयं ही करता है। वह समस्या का समाधान करने हेतु विषय के संदर्भ में स्वयं सोचने के हेतु इस इतना बाध्य हो जाता है कि जब तक उसे उक्त विषय के संदर्भ में जानकारी प्राप्त नहीं हो जाती तब तक वह पूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए अनुक्रिया करता रहता है। इसलिए इसे अनुशीलन कौशल भी कहा जाता है। यहाँ पर हम बात करें तो जो शिक्षक है उसे अपने विषय के बारे में जो भी कुछ कमियाँ होती हैं वो उसका खोजपूर्ण ढंग से जानने का प्रयत्न करता है और उस प्रयत्न में वो सफल भी होता है और इस प्रयत्न को अनुशीलन कौशल भी कहा जाता है। शिक्षक जब कक्षा में पाठ के विकास के लिए प्रश्न पूछता है या पूर्व ज्ञान की जांच के लिए प्रश्न करता है तब छात्र उत्तर देने में समर्थ नहीं होते हैं।
यहाँ पर हम बात करें पाठ के विकास के लिए जब शिक्षक के द्वारा पूर्व ज्ञान की जाँच के लिए प्रश्न पूछा जाता है तो यहाँ कभी कभी ऐसा होता है कि बच्चों को अगर हमें ये लगता है कि इन सारी चीज़ों के बारे में छात्र को जानकारी होगी, एक शिक्षक को ये लगता है कि पूर्व ये सारी चीज़ें बच्चे के पूर्व ज्ञान में होंगी, लेकिन अगर छात्र उसका उत्तर नहीं देता है, ऐसी स्थिति में शिक्षक छात्रों से सही उत्तर निकलवाने के लिए खोजपूर्ण प्रश्न, प्रश्नों की सहायता लेता है। कभी कभी जब छात्रों के पूर्व ज्ञान के विषय में शिक्षक को जानना होता है तो वो उससे प्रश्न करता है, लेकिन अगर वो उत्तर नहीं दे पाते हैं तो उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं वो खोजपूर्ण प्रश्न के अंतर्गत उसकी सहायता लेते हुए शिक्षक छात्रों को सही उत्तर ढूँढने में उनकी मदद करता है कि किसी तरह से वो हिंट देता है और उस उस हिंट के माध्यम से जिससे छात्रों को उनके पूर्व ज्ञान के विषय में कुछ भी जानकारी हो तो वो बताएँ। शिक्षक प्रश्न पूछकर छात्रों का ध्यान आकर्षित करता है, उन्हें अभिप्रेरिता, अभिप्रेरणा भी देता है, उन्हें रुचि और जिज्ञासा पैदा करता है, जिससे कि उनके अंदर रुचि भी पैदा करता है कि आप अगर इतना जानते हो तो और थोड़ा बताइए, मतलब इस तरह से अभिप्रेरित करता है। तो और उनके पूर्व ज्ञान को नवीन ज्ञान से जोड़ता भी है और इसके माध्यम से जो उनका पूर्व ज्ञान है, अगर उन्हें थोड़ी भी जानकारी है तो उनको नवीन ज्ञान से जोड़ने का प्रयास भी करता है। छात्र द्वारा प्रश्नों का उपयुक्त उत्तर ना देने पर शिक्षक उनके समक्ष ऐसे तथ्यों को रखता है जिनकी सहायता से छात्र स्तर तक पहुँच जाता है। अगर छात्र सही ढंग से उत्तर नहीं दे पा रहा है, पूर्व ज्ञान में उसके इतनी समझ नहीं है, तो उससे रिलेटेड चीज़ों के बारे में वो बताते हुए उनका जो पूर्व ज्ञान अब मेंटेन हो गया उसको नवीन ज्ञान से जोड़ने का प्रयास करता है। शिक्षक छात्रों को कुछ संकेत देता है जिसके माध्यम से विषय के बारे में सफलतापूर्वक ज्ञान प्राप्त कर सके। यहाँ पर हम बात कर रहे थे हिंट की, तो देखिए यहाँ पर यह दिया है कि शिक्षक छात्रों को संकेत देता है और संकेत के माध्यम से जो उसका खोज पूर्ण पूर्ण प्रश्न है वो सार्थक होता सही दिखाई देता है कि किस तरह से वो अपने खोजपूर्ण प्रश्न के माध्यम से छात्रों को पूर्व ज्ञान से नवीन ज्ञान की तरफ ले जा रहा है। तो खोजपूर्ण कौशल के घटक हम देखते हैं। खोजपूर्ण प्रश्न कौशल के निम्नलिखित घटक है। नंबर वन है संकेत देना, नंबर दो है विस्तृत सूचना प्रदान करना, नंबर थ्री है पुनः केंद्रीकरण करना, नंबर फोर है पुनः प्रेषण और नंबर फाइव है आलोचनात्मक सजगता। तो नंबर वन पे हम देखते हैं संकेत। जब छात्र उत्तर देने में हिचकिचाता है या आधा अधूरा उत्तर देता है तो रुक जाता है अथवा नकारात्मक उत्तर नकारात्मक उत्तर देता है। कभी कभी ऐसा होता है कि छात्र को उसके बारे में पता होता है लेकिन वो चीज़ों को एक्सप्लेन नहीं कर पाता है या उसको सही ढंग से नहीं बताने की वजह से वो गलत हो जाता है। तो जैसे मुझे नहीं आता है आ, या आधा उत्तर देना। कभी कभी छात्र कहता है कि कुछ चीज़ें बताते हुए कहता है कि मुझे नहीं आता है या कुछ बताता है तो इस तरह से वो आधा उत्तर देता है। ऐसे समय में शिक्षक उसकी सहायता हेतु तो संकेत देता है। जो भी शिक्षक ने प्रश्न किया है उसके पूर्व ज्ञान से संबंधित, तो उसमें अगर उसे कुछ आता है तो अगर नहीं बता पा रहा है तो उसको कुछ संकेत के माध्यम से शिक्षक उसको प्रेरित करता है और प्रोत्साहित करता है। यदि छात्र फिर भी उत्तर देने में असमर्थ हो तो वह सरल प्रश्न पूछकर छात्र को आगे बढ़ने का प्रयत्न कराता है। अगर छात्र उससे भी संकेत देने के बाद भी वो उत्तर नहीं दे पा रहा है तो शिक्षक उससे भी आसान प्रश्न पूछता है जिससे कि वो उत्तर दे ले जाए। और शिक्षक को यह ध्यान रखना चाहिए कि इस प्रक्रिया का प्रयोग तभी करें जब छात्र कहे कि मुझे नहीं आता है। और यहाँ पर इस चीज़ का ध्यान रखना है। दोस्तों, इस तरह की गलतियाँ आप कभी-कभी करते हो। कभी-कभी ऐसा होता है, ये चीज़ मेरे साथ भी हुई है कि जब टीचिंग टाइम था तो हम लोग टीचिंग जब कर रहे थे तो उस समय के जो हमें विद्यालय जो प्रोवाइड कराया गया था वो काफ़ी पिछड़ा हुआ था। तो वहाँ के जो छात्र थे वो प्रश्नों का उत्तर बहुत कम ही दे पाते थे। जब हम इस तरह के प्रस्तावना वाले प्रश्न पूछते थे तो वो तो हम क्या करते थे, एक बार क्या किया हमने तो वहाँ पर हम उस क्वेश्चन को छोड़कर नेक्स्ट क्वेश्चन पर पहुँच जाते थे। तो सर एक बार बताए भी कि बेटा ये जो टेक्निक है ये सही नहीं है, बल्कि आपको अगर बच्चा क्वेश्चन नहीं बताता फिर भी आपको क्वेश्चन पूछना है, ना कि दूसरे क्वेश्चन पे पहुँच जाना है, बल्कि आपको संकेत के माध्यम से उसे बताने के लिए प्रेरित भी करना है। तो ये सारी चीज़ें आप जब शिक्षण कार्य करेंगे माइक्रो टीचिंग के माध्यम से, माइक्रो टीचिंग में तो इतना आपको नहीं, लेकिन जब आप टीचिंग करेंगे अपने किसी विद्यालय पे जाके जब आपका कोई ऑब्जर्व करेगा तो उन अब जो ऑब्जर्वर होते हैं ये सारी जो आप गलतियाँ करते हो शिक्षण कार्य में, जब आप एक प्रशिक्षण ले रहे हो इस दौरान तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। कभी-कभी ये सारी कमियाँ होते ही तो आप सही करना सीखेंगे। जब आप कमी करेंगे तो आपको ये रियलाइज होगा कि हाँ हमने ये कमियाँ की हैं, हमें ये चीज़ें सुधारना है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को खुद मिलेंगी। यहाँ पर हम देखें तो जब उसका उत्तर पूर्णतः सही नहीं हो तो कमज़ोर हो, तभी इस प्रक्रिया के सहारे उसे सही उत्तर की ओर प्रेरित किया जा सकता है। तो यहाँ पर संकेत के माध्यम से जब वो नहीं बता पाता है तो संकेत के माध्यम से उसके सही उत्तर की तरफ जाया जाता है। नंबर दो हम देखें तो विस्तृत सूचना प्राप्ति। जब छात्र अधूरा उत्तर दे, आंशिक उत्तर दे या तो शिक्षक अधिक सूचना प्राप्त करने का प्रयास करता है। जैसे बहुत कुछ कुछ और बताओ तो दूसरे शब्दों में कहो तो स्पष्ट करो।
कहने का तात्पर्य है कि जब छात्र शिक्षक के द्वारा प्रश्न पूछे जाने पे उसका थोड़ा उत्तर दे, लेकिन वो क्लियर उत्तर ना दे पाए तो जो शिक्षक होता है वो उसको अभिप्रेरित करता है कि वो और थोड़ा बताए और थोड़ा स्पष्ट करे। तो शिक्षक विस्तृत सूचना निकलवाने के लिए स्पष्टीकरण, व्याख्या और विस्तार पूर्वक विचारों कर, विचार करने के लिए प्रक्रिया का सहारा लेकर छात्र का उत्तर पूर्ण करता है। नंबर तीसरा हम देखें तो पुनः केंद्रीकरण। जब छात्र सही उत्तर देता है तब शिक्षक पूर्व घटित अथवा पढ़ी हुई स्थिति का उदाहरण देकर छात्र का ध्यान उस पर पुनः केंद्रित करता है। यहाँ पर जब छात्र सही उत्तर दे देता है तो उससे संबंधित जो भी पूर्व ज्ञान है उसको फिर से नवीन ज्ञान की तरफ़ जोड़ने का प्रयास किया जाता है शिक्षक के द्वारा। इससे यह भी पता चलता है कि छात्र को पूर्व समझदारी से उत्तर दे रहा है, जो छात्र है यहाँ पे वो पूर्व समझदारी से उत्तर दे रहा है या संयोग बस अथवा रटा हुआ उत्तर दे रहा है। शिक्षक छात्र के ज्ञान को अन्य विषयों से जोड़ने का प्रयत्न भी करता है। इससे छात्र को अन्य सामान्य परिस्थितियों में अपने उत्तर की जाँच करनी होती है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखेंगे कि छात्र को शिक्षक के द्वारा अन्य विषयों से भी जोड़ा जाता है और शिक्षक ये जानने का प्रयास भी करता है कि कहीं छात्र ने रटा रटाया उत्तर तो नहीं दिया या इसे एक्चुअल में इस चीज़ के बारे में जानकारी है कि नहीं, ये सारी चीज़ें। नंबर तीसरा तो आपका हो गया। नंबर हम फोर देखते हैं। पुनः प्रेषण, इसमें एक ही प्रश्न विभिन्न छात्रों से पूछा जाता है ताकि छात्र में अधिक से अधिक छात्रों की सहभागिता प्राप्त की जा सके। यहाँ पर कक्षा में अधिक से अधिक छात्रों की सहभागिता प्राप्त की जा सके करने से शिक्षक मुख्य प्रश्न पर आता है। दोस्तों, पुनः प्रेषण में क्या होता है कि एक ही क्वेश्चन लगभग अधिकतर छात्रों से किया जाता है और उन सबसे उससे प्रश्न का उत्तर जानने का प्रयत्न किया जाता है और उन सब प्रश्नों के उत्तरों को जोड़कर जो भी प्रश्न के उत्तर छात्रों ने बताए हैं उन प्रश्नों के उत्तर को जोड़ करके उससे संबंधित जो पाठ्य वस्तु है या पाठ्यक्रम है उस पर आने का प्रयास शिक्षक के द्वारा होता है, जिससे कि वो वो छात्रों के पूर्व ज्ञान से रिलेटेड प्रश्न पूछा, लेकिन उसका जो मुख्य ज्ञान या नवीन ज्ञान जो है उससे उस पर आने के लिए शिक्षक के द्वारा अलग अलग छात्रों से प्रश्न पूछे गए थे।
यहाँ पर हम देखेंगे ऐसा करके शिक्षक मुख्य प्रश्न पर आता है। यदि संकेत के बाद भी कोई छात्र उत्तर ना दे सके तो पुनः प्रेषण हेतु यह कक्षा, प्रश्न कक्षा के विभिन्न छात्रों से पूछा जा सकता है। यहाँ पर हम देखेंगे कि अगर कुछ छात्रों के द्वारा उत्तर नहीं बताया गया तो जो बचे हुए छात्र हैं, कभी-कभी तो ऐसा होता है कि एक एक क्वेश्चन के लिए पूरी क्लास खड़ी हो जाती है। एक क्वेश्चन का उत्तर अगर किसी भी पूर्व ज्ञान से रिलेटेड कोई प्रश्न शिक्षक के द्वारा पूछा जाता है तो वहाँ पर कभी-कभी एक आध बच्चे तो बता लेते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई बच्चा नहीं बता पाता है। तो इस तरह की सिचुएशंस आती है तो वहाँ पर शिक्षक को खुद ही एक्सप्लेन करना होता है अपने पाठ्य वस्तु को, और पूर्व ज्ञान को भी बताना होता है कि इसमें क्या चीज़ें हैं, और उसको फिर ले जाके नवीन ज्ञान से जोड़ना पड़ता है। नंबर फाइव हम देखें आलोचनात्मक सजगता। सही उत्तर पाने पर भी जब शिक्षक छात्रों से उत्तर की सार्थकता बताने के लिए कहता है, या सही उत्तर पाने पर भी शिक्षक छात्रों में आलोचनात्मक सजगता की वृद्धि हेतु क्यों और कैसे का प्रश्न पूछता है, इसमें छात्रों को अपने सही उत्तरों के पीछे जो तर्क है उसे समझने में सहायता मिलती है। दोस्तों, ये चीज़ हम लोगों के साथ भी अक्सर हुई जब हम लोग छात्र रहे होंगे तो देखा होगा कि बहुत सारी चीज़ें कभी-कभी जब हम सही उत्तर देते भी हैं अपने शिक्षक को, तो उस समय भी शिक्षक के द्वारा हमें तर्क के माध्यम से कब, क्यों, कैसे करके प्रश्न पूछे जाते हैं, जिससे जो हमारा, हमारी जो जानकारी है वो विश्वसनीय है कि नहीं, या फिर हम, हमारी जो जानकारी है वो सटीक है कि नहीं, इसलिए भी शिक्षक के द्वारा वही चीज़ें बार-बार पूछी जाती हैं कि आपके पास अपना जो कॉन्फिडेंस है, आप उस विषय के बारे में कितना जानते हो। एक छात्र से ये सारी चीज़ें शिक्षक इसलिए भी बार-बार पूछता है कि जो उनका ज्ञान है वो पुख्ता है कि नहीं है, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो इसलिए आलोचनात्मक सजगता इसके पीछे होती है कि तर्क के माध्यम से छात्र अपने शिक्षक को अपने उत्तर दे जो शिक्षक के द्वारा पूछे गए। अब हम देखेंगे व्याख्यान कौशल। खोजपूर्ण कौशल हो चुका है दोस्तों। व्याख्यान कौशल में देखते हैं, शिक्षक अपने शिक्षण में अनेक प्रकार के विचार, सिद्धांत, नियम, प्रत्यय को समझने के लिए, समझाने के लिए व्याख्या करता है। शिक्षक अपने शिक्षण में कहीं पर उसे विचार या सिद्धांत या नियम या प्रत्यय को समझाने के लिए उसे व्याख्यान देना ही पड़ता है। व्याख्या कौशल के अंतर्गत विषय वस्तु पर आधारित क्रमबद्ध एवं सार्थक कथन शिक्षक द्वारा दिए जाते हैं।
शिक्षण में व्याख्यान कौशल का अधिक उपयोग किया जाता है। दोस्तों, अक्सर कोई भी सब्जेक्ट हो उसमें लेक्चर तो होते ही हैं, बिना लेक्चर के कोई भी सब्जेक्ट पूरा नहीं माना क्योंकि बिना लेक्चर के आपको व्यवहारिक रूप से ज्ञान प्रदान करना संभव नहीं है। किसी भी छात्र को व्यवहारिक रूप में बताना तो उसके लिए एक शिक्षक को लेक्चर देना ही पड़ेगा, जबकि इसके दोषों की चर्चा भी अधिक होती है। व्याख्यान कौशल में जो दोष हैं वो भी बताए जाते हैं। व्याख्या कौशल को स्पष्टीकरण कौशल भी कहा जाता है। स्पष्टीकरण क्यों कहा जाता है? क्योंकि किसी भी चीज़ को क्लियर करने के लिए ही तो हम लेक्चर देते हैं, व्याख्या करते हैं। यह कौशल शिक्षक व्यवहारों का वह समूह है जिसके द्वारा किसी संप्रत्यय, सिद्धांत, पद, नियम, संरचना, परिभाषा, प्रविधि, विधि आदि को भली भांति समझाने के लिए अंत अंत संबंधित एवं अंत आश्रित कथनों का प्रयोग किया जाता है। व्याख्यान कौशल का प्रमुख उद्देश्य व्याख्यान के प्रभावशाली व्यवहारों में वृद्धि करना तथा बाधा डालने वाले व्यवहारों को कम करना है। व्याख्यान कौशल शिक्षण का प्रमुख कौशल माना जाता है। दोस्तों, जो व्याख्यान कौशल है वो हमारे व्यक्तित्व को प्रभावशाली बनाता है। एक जो प्रभावशाली शिक्षक होगा वो अपने व्याख्यान कौशल के माध्यम से ही जिस विषय का ज्ञान कराता उस विषय को व्यवहारिक रूप में प्रस्तुत करता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो व्याख्यान कौशल है वो जो भी व्यवहारिक बाधाएँ आती हैं, जो भी चीज़ों को समझने में कठिनाइयाँ आती हैं या वस्तु, विषय वस्तु या पाठ्य वस्तु को समझने में जो भी दिक्कतें आती हैं, एक शिक्षक अपने व्याख्यान कौशल के माध्यम से चीज़ों को और सरल बनाता और साथ ही साथ व्यवहारिक रूप में या अपने अपने जो छात्र होते हैं उनको उसकी जो भाषा है, जिस भाषा में वो वो मातृभाषा एक तरह से हम कह सकते हैं, जो बोलचाल की उनकी भाषा है, उस भाषा में जा कर के शिक्षा देते हैं। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं व्याख्यान कौशल माध्यम से ही एक शिक्षक के द्वारा संभव है। चलिए देखते हैं व्याख्यान कौशल के घटक क्या हैं। व्याख्यान कौशल के प्रमुख घटक निम्नलिखित हैं। भाषा में सहजता एवं स्पष्टता हो। ये जो व्याख्यान कौशल है इसके घटक क्या क्या हैं? इसके घटक ये हैं कि नंबर वन है कि इसमें जो भाषा यूज की जा रही है उसमें सहजता यानी कि आसानी हो और वो स्पष्ट भाषा का प्रयोग शिक्षक के द्वारा किया जाए। नंबर दो देखिए, रुचिकर युक्तियों का प्रयोग, जो बच्चों के लिए इंटरेस्टिंग हो, इंटरेस्टिंग हो यानी कि जो बच्चों को अच्छा लगे ऐसे युक्ति, ऐसे ढंग, ऐसे तरीकों का प्रयोग शिक्षण कार्य में किया जाए। नंबर थ्री हम देखें तो भाषा में प्रवाह हो, भाषा में प्रवाह हो यानी कि भाषा में जो भी त्रुटियाँ हों वो कम हो।
नंबर फोर हम देखें तो कथनों में उपयुक्त शब्दों का प्रयोग हो। जो भी शब्द अपने सेंटेंस में यूज़ किया जा रहा शिक्षक के द्वारा, वो सेंटेंस सही होने चाहिए, उपयुक्त शब्द होने चाहिए। और नंबर फाइव हम देखें कथनों में निरंतरता या तारतम्यता हो। जो भी सेंटेंस शिक्षक के द्वारा अपने शिक्षण कार्य में प्रयोग किए जा रहे हैं, उनमें तारतम्यता होनी चाहिए, वाक्य में तारतम्यता हो जो एक दूसरे से संबंधित हो और निरंतरता भी हो। नंबर सिक्स हम देखें तो असंबद्ध एवं अस्पष्ट कथनों का अभाव हो। जो भी कथन शिक्षक के द्वारा बोले जा रहे हैं उसमें अस्पष्टता ना हो और ना ही उसमें असंबंध, यानी कि जो भी वाक्य शिक्षक के द्वारा बोले जा रहे हैं वो एक दूसरे से संबंधित होने चाहिए। नंबर सेवन हम देखें तो शिक्षण बिंदुओं को दोहराया गया हो। जो भी शिक्षण बिंदु हो वो शिक्षक के द्वारा दोहराए गए हों और अंतःक्रिया में परिवर्तन हो। जो भी अंतःक्रिया शिक्षक और शिक्षार्थी के मध्य हो रही है उसमें परिवर्तन हो। क्योंकि शिक्षा जो है परिवर्तनशील है, प्रगतिशील है, तो ये सारी चीज़ें उसमें यूज होनी चाहिए। नंबर नाइन हम देखें तो छात्रों के बोध परीक्षण के लिए बीच बीच में प्रश्न पूछे जाएँ। जब भी एक शिक्षक के द्वारा शिक्षण कार्य हो रहा हो तो उस शिक्षण कार्य के दौरान छात्रों को समझ में कितना आ रहा है या उनके बोध ज्ञान को जानने के लिए शिक्षक को बीच बीच में प्रश्न भी पूछते रहना चाहिए। दोस्तों, ये इसलिए भी आवश्यक है, कभी-कभी जो क्लास का एटमॉस्फेयर है वो इस तरह का हो जाता है कि छात्र ध्यान नहीं देते, तो उनके ध्यान आकर्षण के लिए भी, उनके ध्यान को मेंटेन करने के लिए भी क्लास में बीच-बीच में प्रश्न पूछते रहना चाहिए। अपने शिक्षण कार्य से संबंधित जो भी आप विषय वस्तु पढ़ा रहे हैं उससे संबंधित प्रश्न होने ही चाहिए, जिससे ये तो पता ही चल जाता है कि आपके जो छात्र हैं वो कितना समझ रहे हैं। साथ ही जो आपका क्लास है वो उसमें जो रुचि मेंटेन रहेगी और साथ ही अगर हम देखें तो छात्रों का ध्यान भी मेंटेन रहता है। नंबर टेन हम देखें श्रव्य दृश्य सामग्री का प्रयोग हो। श्रव्य और दृश्य सामग्री जैसे कि प्रोजेक्टर या चार्ट या ग्लोब, या फिर आप कह सकते हैं सुनने और देखने की चीज़ों में तो प्रोजेक्टर ही आएगा मेनली। तो इन सब चीज़ों का प्रयोग होने से जो आपकी कक्षा है वो इंटरेस्टिंग हो जाती है, रुचिकर हो जाती है। आप जो क्लास लेते हैं उसमें चूँकि हमारी जो ये दोनों इंद्रियाँ हैं ये चीज़ों को एक तो देखती है और एक तो सुनती और समझती है, तो कहीं ना कहीं ये दोनों इंद्रियाँ एक साथ यूज होने से जो हमारी जो मनन या चिंतन या फिर कह सकते हैं स्मरण शक्ति होती है, वो काफ़ी तीव्र हो जाती है। हमें कोई भी चीज़ देखकर सुनकर जल्दी याद हो जाती है, देखकर तो सब और भी ज़्यादा याद होती है। अगर हम अब सुन रहे हैं तो हो सकता है आपको भूल भी जाए, लेकिन अगर आप देख रहे हैं तो देखी हुई चीज़ आपको नहीं भूलती है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं पुनर्बलन कौशल, जिसको हम कहते हैं रीइंफोर्समेंट। पुनर्बलन कौशल आपके शिक्षण कार्य को प्रभावशाली बनाता है। पुनर्बलन कौशल मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित है। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को प्रभावशाली एवं तीव्र बनाने में पुनर्बलन कौशल का विशेष महत्व है। शिक्षक की वह क्रियाएँ जो छात्रों को अनुक्रियाओं के लिए प्रेरित करती हैं, पुनर्बलन कहलाती हैं। दोस्तों, शिक्षक की वो क्रियाएँ, यानी कि यहाँ पे हम देखेंगे पुनर्बलन के माध्यम से छात्र और शिक्षक के बीच क्रिया प्रतिक्रिया भी होती है। जब एक शिक्षक अपने छात्रों को शिक्षण कार्य के दौरान छात्रों से प्रश्न पूछता है और उस प्रश्न का उत्तर आने पे छात्र अपने शिक्षक अपने छात्रों को पुनर्बलित करता है तो कहीं ना कहीं जो उनके बीच की प्रतिक्रिया है वो और प्रबल होती है। छात्रों का प्रोत्साहन होता है, छात्रों का मनोबल बढ़ता है कि हम और अच्छे ढंग से पढ़ाई करें, अधिगम करें और साथ ही अपने जो शिक्षक के द्वारा पूछे जा रहे क्वेश्चन है उसका उत्तर दें। यहाँ पर हम देखेंगे इसके लिए शिक्षक अनेक प्रकार की युक्तियों का सहारा लेता है। जब छात्र सही उत्तर देने का प्रयास करता है तो शिक्षक छात्र के सही उत्तर की प्रशंसा करता है, साथ ही छात्र को सही या गलत की जानकारी भी देता है। कभी-कभी जब छात्र गलत उत्तर देता है या सही उत्तर नहीं दे पाता है तो उसके उत्तर को शिक्षक के द्वारा जो भी त्रुटियाँ रहती हैं वो बताई जाती हैं। यदि शिक्षक ऐसा करने में सफल रहता तभी छात्र अपनी अनुक्रिया में उत्साह दिखाते हैं। जब शिक्षक के द्वारा ये सारे कार्य किए जाते हैं तो छात्र कहीं ना कहीं और एक्टिव हो जाते हैं। उनके अंदर भी लोगों चीज़ों को जानने, सुनने, समझने की जिज्ञासा होती है। यदि शिक्षक ऐसा करने में सफल रहता है तभी छात्र अपनी अनुक्रिया में उत्साह दिखाते हैं। पुनर्बलन में शाबाशी देना, प्रशंसा करना, पुरस्कार देना, कमियाँ बताना आदि क्रियाएँ आती हैं। दोस्तों, कभी-कभी छात्रों को डायरेक्ट आपको कमियाँ नहीं बतानी है। यहाँ पर छात्र से अगर आपने प्रश्न किए, उसने कमी, कमियाँ की, लेकिन आपको उसकी कमियों के साथ उसकी प्रशंसा भी करनी है।
यहाँ पर आप एक शिक्षक के द्वारा छात्र को मोटिवेट करना, डीमोटिवेट नहीं करना, उसे हमेशा पुनर्बलित करना, तभी वो आगे बढ़ेगा। अगर आप ये कह दोगे तो तुमने तो गलत उत्तर दिया, तुम्हें इस तरह नहीं बोलना चाहिए था, बल्कि आपको ये कहना है कि बेटा आपको कोशिश करनी है, आपने जो भी बताया सही बताया, लेकिन और अच्छे ढंग से आपको बताना। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं बच्चे को पुनर्बलित करती हैं। तो इन सब चीज़ों का एक शिक्षक को अपने शिक्षण कार्य को प्रभावशाली बनाने के लिए इन सब चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। पुनर्बलन कौशल में देखिए, पुनर्बलन कौशल दो प्रकार के होते हैं। नंबर वन है धनात्मक पुनर्बलन, या जिसको हम कहेंगे सकारात्मक पुनर्बलन। इसके द्वारा छात्रों में वांछित व्यवहार को प्रबल बनाया जाता है। जैसे इसमें शिक्षक को हाँ हाँ ठीक है, सही है सही है, अच्छा, बहुत अच्छा, शाबाश, ठीक, उत्तर ठीक होने पर सहमति में सिर हिलाना, मुस्कुराना, हाथ से संकेत देना आदि आता है। इससे छात्रों के ऊपर अच्छा प्रभाव पड़ता है और वे उत्साहित होकर प्रश्नों का उत्तर देते हैं। दोस्तों, पुनर्बलन कौशल जो है उसमें एक सकारात्मक विचार छिपा होता है, जिससे छात्रों को अभिप्रेरणा मिलती है। एक तरह से कह सकते हैं हम, छात्र उत्तर बताने के लिए उत्सुक होते हैं। जब भी एक शिक्षक के द्वारा छात्रों को धनात्मक पुनर्बलन दिया जाता है तो छात्रों के ऊपर अच्छा प्रभाव पड़ता है। जैसे अगर किसी छात्र ने उत्तर सही बताया है तो ठीक है, हाँ, बहुत अच्छा, वेरी गुड, शाबाश, या फिर आप सांकेतिक भाषा में भी सिर हिला सकते हैं, मुस्कुरा सकते हैं, या हाथ से संकेत दे सकते हैं, वेरी गुड या शाबाश कह सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें छात्रों के अंदर धनात्मक पुनर्बलन विकसित करती हैं, जिससे वो उत्साहित होते हैं और वो उनके जो पढ़ने की इच्छा और प्रबल होती है और वो शिक्षा की तरफ ध्यान देते हैं और उनका अधिगम अच्छे ढंग से होता है। तो ये था आपका धनात्मक पुनर्बलन। नेक्स्ट है आपका ऋणात्मक पुनर्बलन या नकारात्मक पुनर्बलन भी हम जिसे कहते हैं। इसके द्वारा छात्रों के गलत या अवांछित व्यवहार को दुर्बल या दूर करने की चेष्टा की जाती है। जो छात्रों के अंदर कमियां होती हैं उसको दूर करने का प्रयत्न किया जाता है। इसमें छात्रों का वह व्यवहार आता है जिसमें छात्रों के गलत व्यवहार को रोकना अभीष्ट है। यहाँ पर जो भी छात्र गलत कार्य या व्यवहार करते हैं उसको रोकने के लिए गलत उत्तर आने पर शिक्षक नहीं, ऐसा नहीं कहना, हूँ, नकारात्मकता में सिर हिलाना, हाथ से बैठ जाने का संकेत आदि इसी श्रेणी में आते हैं। दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड होना दिखाया गया है कि जैसे अगर छात्र उत्तर नहीं बता पाता है तो उसको संकेत भाषा में भी आप बैठने के लिए कह सकते हैं या सिर हिला सकते हैं, या फिर ये भी कह सकते हैं कि चलो नेक्स्ट टाइम। एक तरह से बच्चे के अंदर हीन भावना ना आने पाए, इस तरह का आपको नकारात्मक पुनर्बलन यहाँ देना है कि बच्चे, बच्चा फिर से ट्राई करे आपके उत्तर को देने के लिए।
चलिए हम देखते हैं पुनर्बलन कौशल के घटक क्या हैं। पुनर्बलन कौशल के प्रमुख घटक निम्नलिखित हैं। शाब्दिक पुनर्, शाब्दिक धनात्मक पुनर्बलन का प्रयोग किया गया। शाब्दिक धनात्मक पुनर्बलन का प्रयोग किया गया। अशाब्दिक धनात्मक पुनर्बलन का प्रयोग किया गया। यहाँ पर हम देखेंगे कि चूँकि पुनर्बलन दो तरह के होते हैं तो यहाँ पर हम देख रहे हैं शाब्दिक धनात्मक पुनर्बलन का प्रयोग किया गया, ये भी एक घटक है, और धना अशाब्दिक अशाब्दिक धनात्मक पुनर्बलन का प्रयोग किया गया, ये भी एक घटक है। शाब्दिक धनात्मक पुनर्बलन में क्या है कि हम जो मुंह से बोल करके कहते हैं शाबाश, वेरी गुड, बहुत अच्छा, तो ये सब क्या है, शाब्दिक धनात्मक पुनर्बलन है। लेकिन अगर वहीं अशाब्दिक धनात्मक पुनर्बलन की बात हो तो यहाँ पर आपके जो फेस का एक्सप्रेशन है वो बहुत ही मायने रखता है। या आप हाथ से बोल सकते हैं वेरी गुड वेरी गुड, हिला, हाथ हिला के, या फिर सर हिला के बोल सकते हैं, या फिर आप अपनी भौहों को या अपने फेस को मुस्कुरा करके बोल सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है आपके अशाब्दिक पुनर्बलन का प्रयोग इसमें किया जाता है। नंबर थ्री हम देखते हैं शाब्दिक ऋणात्मक पुनर्बलन का प्रयोग किया गया। शाब्दिक ऋणात्मक पुनर्बलन का प्रयोग करने का तात्पर्य यहाँ पे है कि आपने बच्चे के द्वारा जो उत्तर दिया वो गलत था, तो बच्चे ने वहाँ पर आप बच्चे को ऋणात्मक पुनर्बलन इस तरह देंगे कि बोल करके, नहीं अच्छा नहीं बताया, नहीं नहीं नेक्स्ट टाइम तुम अच्छा नहीं बताए। तो इस तरह से बच्चे को थोड़ा सा ये रियलाइज होना चाहिए कि उसने अपना उत्तर गलत बताया, नेक्स्ट टाइम उसे और अच्छे से बताना है। और अशाब्दिक ऋणात्मक पुनर्बलन का प्रयोग किया गया है जिसमें आप बोल, बोलेंगे नहीं बल्कि आप अपना सिर हिला देंगे, नहीं सही नहीं है, या फिर आप अपने फेस के एक्सप्रेशन से भी अशाब्दिक ऋणात्मक पुनर्बलन दे सकते हैं। नंबर फाइव में हम देखेंगे सही उत्तरों का प्रयोग श्यामपट्ट पर किया गया। सही उत्तरों का प्रयोग श्यामपट्ट पर किया गया, तो यहाँ पर पुनर्बलन कौशल के घटकों में हम देखेंगे कि जो भी सही उत्तर का प्रयोग हुआ उसको हम लिख करके बताते हैं। और नंबर सिक्स में देखते हैं छात्रों के सुझावों का समर्थन किया गया। जो भी छात्रों ने अपने उत्तरों में उत्तरों के माध्यम से सुझाव दिया कि सर इस उत्तर में इस तरह से, मतलब एक तरह से छात्र यहाँ पे स्पष्टीकरण दे रहा उत्तर के लिए कि सर ये उत्तर इस तरह से होगा, क्यों होगा, कैसे होगा, ये सारी चीज़ें। तो इस तरह से छात्रों के सुझाव जो भी अगर सही है तो उसका समर्थन करना भी पुनर्बलन कौशल के घटक के अंतर्गत आता है। क्लियर? अब हम चलते हैं श्यामपट्ट लेखन कौशल की तरफ।
कक्षा अध्यापन में दृश्य सामग्री के रूप में श्यामपट्ट ही सर्वाधिक प्रयोग में आता है। दोस्तों, दृश्य सामग्री के रूप में कोई भी उपकरण अगर हम देखें तो श्यामपट्ट सबसे महत्वपूर्ण होता है कक्षा के लिए। एक कक्षा में मिनिमम चीज़ों में श्यामपट्ट तो आता ही है, श्यामपट्ट और चौक, क्योंकि एक कक्षा को पढ़ाने और समझाने के लिए श्यामपट्ट मस्ट होता है। शिक्षा कक्षा में, शिक्षक कक्षा में पढ़ाते समय किसी वस्तु के संबंध में बात करने के साथ श्यामपट्ट पर कुछ लिखता है या कुछ मेंटेन करे, फिगर वगैरह, जिस विषय वस्तु से संबंधित वो शिक्षण कार्य कर रहा है उससे संबंधित वो श्यामपट्ट पर प्रयोग करता है। तो छात्रों की श्रवण श्रवण श्रवणेंद्रियों के साथ साथ कुछ अन्य इंद्रियाँ भी सक्रिय रहती हैं। जो यहाँ पर वो कान से तो सुन ही रहा है, साथ में आँख से वो देख रहा है कि शिक्षक ब्लैक बोर्ड पर क्या लिख रहा है, क्या वो सही लिख रहा है। कहीं कहीं छात्र ऐसा भी तर्क करते हैं कि शिक्षक का के द्वारा जो भी लिखा जा रहा है वो सब सही है। यहाँ पर हम देखेंगे कि श्यामपट्ट प्रयोग करने से विद्यार्थी कान से सुनने के साथ साथ आँख से देखते हैं, जिससे उनके सीखने में अधिक सहायता मिलती है। माना जाता है कि श्यामपट्ट लेखन रूप में अध्यापक का ज्ञान और आत्मविश्वास देखा जा सकता है। दोस्तों, एक शिक्षक अपने शिक्षण कार्य को कितने प्रभावशाली ढंग से कर रहा है, ये उसके श्यामपट्ट लेखन के माध्यम से प्रदर्शित होता है। श्यामपट्ट का उचित, सही एवं विधिपूर्वक उपयोग पाठ को प्रभावशाली बनाने में बहुत सहायक होता है। कुशल अध्यापक श्यामपट्ट का सही एवं प्रभावी उपयोग करके शिक्षण की सफलता को बढ़ा सकता है। श्यामपट्ट प्रत्येक विषय के अध्यापन में सबसे महत्वपूर्ण शिक्षण सामग्री है। एक अच्छे अध्यापक को श्यामपट्ट कार्य में पारंगत होना ही चाहिए। अगर एक शिक्षक अपने शिक्षण कार्य को प्रभावशाली बनाना चाहता है तो उसे सबसे पहले अपने श्यामपट्ट कौशल को विकसित करना होगा और उसमें पारंगत होना होगा। श्यामपट्ट कार्य में तीन बातों का विशेष ध्यान रखा जाता है। चलिए देखते हैं आगे। लेख स्पष्ट हो तथा पढ़ा जा सके। जो भी शिक्षक के द्वारा शिक्षण कार्य के दौरान श्यामपट्ट पे लिखा जा रहा है वो स्पष्ट होना चाहिए। और नंबर दो देखते हैं, श्यामपट्ट कार्य स्वच्छ व विधिवत हो। श्यामपट्ट कार्य जो भी शिक्षक के द्वारा किया जा रहा है वो स्वच्छ हो और क्रमवार लिखा हो, जिससे छात्रों को समझने में आसानी हो। नंबर थ्री हम देखते हैं, श्यामपट्ट कार्य प्रकरण से संबंधित हो और पाठ विकास में सहायक हो। जिस भी प्रकरण को शिक्षक के द्वारा शिक्षण कार्य में अपनाया जा रहा है उस प्रकरण का श्यामपट्ट कार्य में यूज़ हुआ हो और साथ ही पाठ्य विकास, जिससे जो भी छात्र हैं वो अपने पाठ का विकास कर पाएँ तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है श्यामपट्ट कार्य में। इससे श्यामपट्ट कार्य पाठ को रोचक बनाता है और छात्रों को पाठ्य विषय को समझने में सहायक सिद्ध होता है। श्यामपट्ट कौशल के घटक देख लेते हैं। श्यामपट्ट लेखन के तीन मुख्य घटक हैं। लिखावट की सुस्पष्टता, जो भी घटक के अंतर्गत हम देखेंगे जो लिखावट है शिक्षक की वो स्पष्ट होनी चाहिए और श्यामपट्ट की स्वच्छता और श्यामपट्ट स्वच्छ होना चाहिए, नहीं कि आपने जितनी जगह लिखा वही केवल आपको दिख रहा, बाकी सब श्यामपट्ट नीट एंड क्लीन नहीं है, गंदा दिख रहा। तो ये सब चीज़ें ध्यान रखनी है। आप जो भी लिखे स्पष्ट लिखे। नंबर थ्री हम देखते हैं श्यामपट्ट कार्य का औचित्य। श्यामपट्ट के जो भी कार्य हैं, जिस जिस जगह पर शिक्षक को श्यामपट्ट का कार्य करना है वहीं पर शिक्षक के द्वारा श्यामपट्ट का यूज़ होना चाहिए। जैसे कि अगर व्याख्यान विधि है तो व्याख्यान विधि में अगर हम देखें तो शिक्षक को पॉइंट टू पॉइंट उन सारी चीज़ों को श्यामपट्ट पर इंडिकेट करना चाहिए जिसके जिसके बारे में शिक्षक के द्वारा अपने व्याख्यान में यूज़ किया जा रहा है। जो भी चीज़ें शिक्षक अपनी व्याख्या विधि से अपने छात्रों को समझाना चाह रहा है उस उस पॉइंट को वो बोर्ड पर इंगित करे जिससे छात्र उस सब चीज़ों को सही ढंग से समझ पाएँ। जैसे आप ये, अगर आप यही क्वेश्चन देखें तो इस क्वेश्चन में जो जो पॉइंट है वो वो पॉइंट शिक्षक के द्वारा बोर्ड पर लिखे जाएँ और साथ ही उसको क्लेरिफाई किया जाए कि इसका क्या मतलब है, इसके क्या हानि है, इसके क्या लाभ हैं, उसकी क्या विशेषताएँ हैं। तो इस तरह से जो शिक्षक के द्वारा ये शिक्षण कार्य किया जाएगा वो प्रभावशाली भी होगा और साथ ही जो पॉइंट इंडिकेट किए गए हैं उस पॉइंट के माध्यम से छात्रों को समझ में भी आएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं श्यामपट्ट के अन्य घटक। अक्षरों और शब्दों के बीच समुचित स्थान और स्पष्ट लेखन। जो भी श्यामपट्ट पर अक्षर लिखे जा रहे हैं उनका जो स्थान है वो समुचित होना चाहिए और स्पष्ट लिखा जा हुआ होना चाहिए। नंबर टू हम देखते हैं शब्दों व वाक्यों की सीधी रेखा में होना। जो भी शिक्षक के द्वारा श्यामपट्ट पर लिखे जा रहे हैं वो उसकी जो लाइन है वो सीधी होनी चाहिए, मतलब शिक्षक के द्वारा श्यामपट्ट पर टेढ़ा नहीं लिखा जाना चाहिए। नंबर थ्री हम देखते हैं पंक्तियों के बीच उचित एवं समान अंतर। जो भी शिक्षक के द्वारा बोर्ड पर लिखा जा रहा है तो उन पंक्तियों के बीच का की जो दूरी है वो समान होनी चाहिए, उनके बीच जो अंतर है दूरी का वो समान होना चाहिए। और अब नेक्स्ट हम देखते हैं विषय वस्तु संबंधी बातों का क्रम एवं तारतम्यता।
जो भी शिक्षक के द्वारा पाठ्य वस्तु बताई जा रही है, उनके संबंध में क्रमवार सारी चीज़ें लिखी जाएँ आपके ब्लैक बोर्ड पे। तो ये सारी चीज़ें एक तारतम्य अवस्था में होंगी तो छात्रों को सही ढंग से समझ में आएँगी, छात्रों को सही ढंग से बोध होंगी। नंबर फाइव हम देखें तो ध्यानाकर्षण हेतु रंगीन चाक का प्रयोग। दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा विकल्प है, खासकर अगर आप एक छोटे बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं तो छोटे बच्चों को पढ़ाने के लिए कलरफुल चाक बहुत ही उपयोगी होता है उनको चीज़ों को समझाने में। जैसे अगर आप मैथ के टीचर हो तो अगर आपको हासिल वाला जोड़ बताना है बच्चों को तो आपको हासिल आपने कितना लिया वो अलग कलर के चाक से लिखिए, और जो आपके नीचे बने हैं वन टू थ्री फोर जो भी अक्षर हैं उनको आप अलग कलर से लिखिए। तो जो भी आप ऐड कर रहे हैं वो अलग कलर से हो गया और साथ ही जो आपने हासिल लिया वो अलग कलर से हो गया। तो हाँ, इस तरह से बच्चे को ये क्लियर होगा कि कौन सा कितना हमने हासिल लिया और कितना हमने ऐड किया, तो ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। तो यहाँ पर जो रंगीन चाक का प्रयोग है कहीं ना कहीं छोटे बच्चों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है, क्योंकि अभी उन्हें क्लैरिफाई करना उतने अच्छे ढंग से नहीं आता, तो वो कलरफुल की वजह से उन, वो उन, उनका पढ़ाई के प्रति अट्रैक्शन भी बढ़ेगा, साथ ही वो चीज़ों को समझने में उन्हें आसानी होगी। तो दोस्तों, यहाँ तक हमने देखा सैंपल श्यामपट्ट कौशल के घटक। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। दोस्तों, आप कमेंट के माध्यम से हमें ये बताया करिए कि आपको मेरा ये प्रयास कैसा लग रहा है, कहाँ क्या चीज़ अभी आपको और पढ़ना है, ये सारी चीज़ें आप कमेंट के माध्यम से हमें बताइए, तभी हम और भी चीज़ों से अवगत हो पाएंगे। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।